छात्रों के लिए कहीं ना कहीं ये गुड न्यूज़ है और आपका जो ऑल इंडिया कोटा की जो Counselling है वो फाइनली यहाँ पर उसका प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, कहीं ना कहीं मैं ये कहता हूँ कि अगर इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट नहीं हुए हैं तो कहीं ना कहीं उसके रिगार्डिंग प्रोसेस जो है एमसीसी स्टार्ट कर चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं एमसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ, पूरा वीडियो अंत तक बने रहेगा, मैं बताने वाला हूँ क्या अपडेट है। जी हाँ फ्रेंड्स, एमसीसी ने लेट नाइट एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज किया अपनी वेबसाइट पर, जो कि आप देख सकते हैं, notice for conversion Indian to NRI candidates round one. ऐसे सभी कैंडिडेट जो इंडियन टू एनआरआई में अपना कन्वर्जन कराना चाहते हैं वो उन छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप इसको कराना चाहते हैं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है। कैसे कराना है, क्या इसका प्रोसेस है, पूरा वीडियो में अंत तक बने रहेगा। देखिएगा, मैं इसलिए बता रहा हूँ राउंड वन का प्रोसेस क्योंकि अभी तक ऐसा कोई स्टेप नहीं है, कोई नोटिस नहीं जिसमें ये लिखा हो कि राउंड वन के प्रोसेस के लिए, Counselling के लिए ये प्रोसेस स्टार्ट किया गया है। फाइनली यहाँ पर एमसीसी ने भी बोल दिया कि राउंड वन के लिए प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। तो मैं आता हूँ फ्रेंड्स एमसीसी की जब ऑफिशियल वेबसाइट पर इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नोटिस देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन मैंने ओपन कर लिया, लेट नाइट ही रिलीज किया गया है notification, government of India director general of health service. ठीक है, यहाँ से देखिएगा ऐसा बोला गया है कि kind attention candidates uh, who want get their nationality converted from Indian to NRI, ऐसे सभी कैंडिडेट जो इंडियन टू एनआरआई में अपनी नेशनलिटी को कन्वर्ट कराना चाहते हैं और Counselling में फ़र्स्ट राउंड के लिए पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, इसका जो प्रोसेस है वो आज 10 बजे से, सुबह 10 बजे से, आज 30 दिसंबर है और आज 10 बजे से इसका प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा और इसकी जो लास्ट डेट है वो 2 जनवरी 2022 इसकी लास्ट डेट है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा सभी कैंडिडेट्स जो एनआरआई में कन्वर्ट कराना चाहते हैं अपनी नेशनलिटी, वो 2 जनवरी उसकी लास्ट डेट है, आप करा सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, देखिएगा यहाँ यहाँ पर बोला गया है इसका ये एनेक्सर है, इस फॉर्मेट में आपको जो है अपना फॉर्म भरना है, ये प्रिंट आउट निकलवाना है। इसका फॉर्म आपको जो है आ, ये ईमेल आईडी है U R dot N R I dot M C C at the rate Gmail dot com. इस मेल पर आपको जो एनेक्सर नंबर फर्स्ट है इसको जो है अपना पूरा फिलअप करके इस मेल आईडी पर आपको सेंड कर देना है और ये मेल आईडी जो है आज 10 बजे से एक्टिवेट हो जाएगी। यहाँ पर यह भी बोला गया है कि mail received before after stipulated time will not be considered, candidate are advised to send all documents enclosed in single mail only within the stipulated time. यहाँ पर आपको केवल एक ही मेल भेजना है और यहाँ पर बोला गया है कि 10 बजे से पहले और बाई दो जनवरी 2022 10 बजे के बाद कोई भी ईमेल आईडी को रिसीव नहीं किया जाएगा, ध्यान रखिएगा। उसके बाद यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी। तो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर क्या-क्या चाहिए रहेंगे आपको, जो कि आपको इस फॉर्म के साथ में स्कैन करके ये सभी डॉक्यूमेंट्स को आपको एक पीडीएफ बनाकर सेंड करना होगा। सबसे पहला डॉक्यूमेंट्स है documents claiming that the sponsor is an NRI passport visa of the sponsor. ठीक है, उसके बाद दूसरा है relationship of NRI candidates per count order of the honourable Supreme Court Indian case, ये केस नंबर ये है यहाँ पर डीम्ड यूनिवर्सिटी इन कर्नाटक, ठीक है। तो आपको रिलेशनशिप क्या है एनआरआई के साथ, वो यहाँ पर आपको उसका एफिडेविट बनवा कर देना होगा। साथ ही friends affidavit from the sponsor, sponsor का एफिडेविट आपको देना होगा। She he she will sponsor entire course fee of candidate duly notarize, ठीक है। एम्बेसी सर्टिफिकेट स्पॉन्सर का देना होगा आपको, नीट का स्कोर कार्ड देना होगा आपको अपना। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स, पांच डॉक्यूमेंट्स आपको देने होंगे। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स यहाँ पर कि जो आ, यहाँ पर जो ऐसे सभी कैंडिडेट्स अगर एनआरआई में अपनी कैंडिडेचर जो नेशनलिटी को जो है कन्वर्ट कराते हैं तो लास्ट राउंड तक इनको जो है, मैं बता दूं आपको, जब भी चार राउंड होंगे ऑल इंडिया कोटा के, आपको केवल एनआरआई कैंडिडेट्स ही काउंट किया जाएगा। ध्यान रखिएगा आप एनआरआई में कन्वर्ट करा लेते हैं। दूसरा यहाँ पर यह है कि एनआरआई कैंडिडेट्स को गवर्नमेंट सीट के लिए कोई भी रिजर्वेशन नहीं मिलता है। और डीम्ड यूनिवर्सिटी की बात की जाए तो डीम्ड यूनिवर्सिटी में एनआरआई कैंडिडेट्स का जो रिजर्वेशन है वहां पर कट ऑफ की बात की जाए तो बहुत ही लो कट ऑफ जाती है। तो बेनिफिट आपको ये है कि डीम्ड यूनिवर्सिटी में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो एनआरआई में अपनी नेशनलिटी को कन्वर्ट कराकर एडमिशन ले सकते हैं, बिकॉज डीम्ड यूनिवर्सिटी की जो कट ऑफ है एनआरआई के लिए बहुत लो जाती है। लेकिन गवर्नमेंट सीट अगर आप लेना चाहते हो तो गवर्नमेंट सीट में आपको एनआरआई कैंडिडेट अगर आप हो जाते हैं तो कोई भी रिजर्वेशन यहाँ पर नहीं दिया जाएगा। चारों राउंड तक आपको केवल एनआरआई कैंडिडेट्स ही माना जाएगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस है फ्रेंड्स इसका। और यहाँ पर आपको अपने डेट, प्लेस, नेम, सिग्नेचर सभी कुछ यहाँ पर फिलअप करके दे देना होगा। तो ऐसे सभी कैंडिडेट जो एनआरआई में कन्वर्ट कराना चाहते हैं नेशनलिटी, वो करा लीजिएगा। दो जनवरी इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में बस मैं इतना ही बताना चाह रहा था। इसके अलावा और कोई क्यूरी वगैरह हो तो पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और मैं यहाँ पर और बताना चाहूंगा कि जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लें, काउंसलिंग की प्रत्येक इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दी जाएगी। एक बात और बता दूं फ्रेंड्स आपको यहाँ पर कि जो ऐसे सभी स्टूडेंट जो Unacademy पर पढ़ना चाहते हैं, जी हाँ फ्रेंड्स, मैं भी Unacademy पर एजुकेटर हूँ, प्रोफाइल लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Unacademy Prodigy एक Talent Reward Examination होगा जिसमें आप एनरोल कर सकते हैं। तेईस जनवरी दस बजे ये टेस्ट होगा। इसमें आप seventh, eighth, ninth, tenth, I I T, JEE, NEET-UG सभी स्टूडेंट्स एनरोल कर पाएंगे। लिंक आपको इसकी डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। ये ढेर सारे रिवार्ड्स आपको जीतने का मौका मिलेगा। ये आप शेड्यूल चेक कर सकते हैं। सेवन से आठ वालों का तेईस जनवरी को होगा बारह बजे, फिर उनतीस जनवरी को, छह जनवरी को, ये सभी रोल कर सकते हैं। और दस हजार क्वेश्चन नीट दो हज़ार बाईस के स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन ये सभी एजुकेटर आपको कराने वाले हैं पांच जनवरी से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। मेरा code T C S ten enrol करेगा और ये बैच आपको पांच जनवरी से स्टार्ट किया जा रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, जो बच्चा सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है ये कोड डाले टी सी एस टेन, आप सब्सक्रिप्शन ले पाओगे, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। अगर आपको टेन परसेंट से अधिक डिस्काउंट चाहिए तो मेरे व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लें, जो कि व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया रखा है, ठीक है। तो ये कोड डालिएगा टी सी एस टेन, आप एनरोल कर पाओगे। फाइनेंस पर भी सब्सक्रिप्शन ले, ले पाओगे और कोड और सब्सक्रिप्शन की लिंक दोनों डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको प्रोवाइड करा दी है। जी हाँ फ्रेंड्स, एक Unacademy Combat होगा दो जनवरी को ग्यारह बजे, आप एनरोल करिएगा। इसमें ढेर सारे आपको सब्सक्रिप्शन लेने का मौका मिल सकता है। ये T C S ten code डाल करके आप इसमें एनरोल कर सकते हैं।